इंद्र जीत श्टडी पॉइंट में आप सभी का स्वागत है हम पर रहा है NCRT क्लस 9 अध्याय दो संसाधन के रूप में लोग भाग 5 जिसमें हम स्वास्त के बारे में पढ़ेंगे टॉपिक है स्वास्त अब स्वास्त क्यों जरूरी है? अच्छा सिहत क्यों होना चाहिए सबसे अहम सवाग सिहत अच्छा क्यों होना चाहिए हमें एकदम स्वास्त क्यों दिखना चाहिए अब इसका जबब आप दे सकते हो कॉमेंट में तो देखते दिखाओ नहीं तो मैं तो बताऊंगा ही न आग कोई भी काम नहीं है संसार का कि सिहत खराब हो तो कोई कर सकता लेकिन कपार पर दिमागी पागल्पन कर जुनूम सवार हो तो आदमी बिमारी को भी क्वरा सकता है अपने दिमाग के बन से, अब मेरे को कभी कभी होता क्या है, मैं तवियत खराब भी रहता है न, तो हम ऐसा काम करते हैं, हम रेस्ट करने वज़े इंसान में से नहीं है, तवियत खराब उसमें भी रेस्ट नहीं करते हैं, काम करो, तवियत अटोमें ठीक हो जाता है, डर के मा स्वास्त होने के कारण स्वास्त स्रमिकों के बराबर कारें नहीं कर पाएगा। और बिमारियों से लरने की ताकत देता है, कोई भी बियक्ति का अगर स्वास्त अच्छा होगा, तो अपनी छमता के अनुसर काम और बिमारियों से लरने की ताकत स्वास्त देता है, अच्छा स्वास्त रहेगा तो सरीर लर लेगा, आज भगया लर लेंगे हम, ऐसा कोई भी और स्वस्त इस्तिरी या पुरुस संगठन के संगरम संगठन के समगर विकास में अपने योगदान नहीं दे सकते हैं अब देखो जो ही ब्यक्ति किसका कोई मतलब जिसका स्वास्त खराब हो इनीचे अब दे सकते हो स्वास्त की जाच के लिए एक पंक्ति में खड़े हुए शिसु मृत्यु दर से अभिप्रिया एक वर्ष से कम आयो कैसी सु क्यंद्द्थिवस से है जनमदर से अभिप्राया एक विशेस आवधी में प्रति Kelvin भ्यक्तियों के पीछे जनम लेने वाले Σिस्यों के संख्या से है जनमदर और मृत्युदर अभिप्राया एक डिसेश आउधी में प्रती एक हजार ब्लक्तियों के पीछे मरने वाले लोगों को मृत्यूदर बोलते हैं जनम दर जनम लेने में मर गए, मृत्यु दर मर गए, मृत्यु दर बाद मर घाले, शिसु जो पैदा लेते मर गए, काम खत्यु और शिसु मृत्यु लोग भुरुन हत्या कर देते थे, मतलब गर्भ में ही बच्चे को मार देते थे लड़की है मर्दो ऐसी सिती चलती थी पहले की समाज में आज भी बहुत जगहप ऐसा है यहाँ पर देखो क्या परेते समगर बिकास में अपने योगदान को अधिकतम करने में सक्षम नहीं होगी अगर कोई इस्तरियाप पुरूस अगर सुवस्त नहीं हो तो अच्छा काम करने में एस रिस्पंसिवल नहीं हो वास्तों में मतलब सही में देखू तो सुवस्त अपना कल्यान करने का एक अपरिहाय कारक है मतलब एक महतपुन कारक है अपना कल्यान करने का इसलिए जनसंख्या की सुवस्त इस्तिती को सुधारना किसी भी देश के प्रात्मिक्ता होती है कोई भी देश अपने एडिये के लोग को स्वस्त रखेगा तो उसका हर चीज बराबर होगा हमारी राष्टे निती का लक्ष भी जनसंखिया के अपले सुविधा परियाप्त वर्गों पर विशे सध्यान देते हुए और स्वस्त सेवाओं, परिवार कल्यान और पोष्टिक सेवा तक उनकी पहुच को बेहतर बनाना है हर चीज को बेहतर बनाना पड़ेगा जैसे हमारी राष्ट के निती ये है कि जनसंखिया को अच्छी सुविधा देना अच्छया स्वास्त सेवाओं को देना परिवार कल्यान के लिए जरूरी सुचना देना, पॉस्टिक सेवावों तक उनकी पहुच को बहतर बनाना ये राष्ट की नीती है, राष्ट को करना है लेकिन राष्ट करती नहीं है, लोग ऐसा ही रोजी रोटी के लिए मर रहे हैं पिछले पांच दसकों में भारत ने सरकारी और नीजी छेत्रों में प्रात्मिक दिवतियक तथा तिरतियक सेवावों के लिए अपेक्षित एक विस्तित स्वस्त अधारित संरचना और जनसक्ती का निर्मान किया है ये केवल किताबों में ही दिखेगा, बाकी जगा अपने ही दिखेगा अरे पहले की जनसंख्या 100 करोड थी ना, 110 करोड, 105 करोड थी अभी जनसंख्या 25 करोड, 30 करोड बर गई है 30 करोड बरने का मतलब समझते हो 30 करोड लोग जो जन संख्या 30 करोर बढ़ गया है तो उन जन संख्या क्यों तो गीनो नोकरी तो बस बाकी लोगों के लिए मिला है और ये 30 करोर तो बरबाद है तो ये 30 करोर के लिए सुचना परेगा उनकी उपायों को अपनाने से जीवन परतियासा बढ़ कर जीवन परतियासा कोशिस और जो मिल रहा है उसको वो बढ़ कर वर्ष 2014 में 68.3 वर्ष अधिक हो गई है सिस्यू मृत्यूदर 51 से 147 से घट कर 2016 में 34 पर आ गई है इस सुविधा में असोधित जनम मृत्यूदर 20.4 और मृत्यूदर 6.4 पर आ गई है जीवन परतियासा में बृध्धी जीवन में बृध्धी एक बहुत बड़ा लख्ष होता है बृध्धी और सिसू देख भाल में सुधार देश के आत्म विश्वास को भावी प्रगती के साथ आंकलन के रिए उपयोगी है आयू में बृध्धी आत्म विश्वास के साथ जीवन की उत्तम गुनवता को सुचक है सीसू की संक्रमन से रक्षा तथा मताओं के साथ बच्चों की देखभाल और पोसन सुनिश्चित करने से सीसू मृत्यु घटती है अब देखो महिलाओं के संक्रमन सीसू का संक्रमन जो होता है महिलाओं से भी होता है तब महिलाओं के कुछ बीमारी का इलाज करतो और सीसू में होने वाली संक्रमन से रक्षा के लिए मताओं के साथ बच्चों की देखभाल करने के लिए जग रुपता बढ़ा दो पोसन सुनिश्चित करने के लिए जब पोसन सुनिश्चित होगा ता सीसू दर अपने आप कम हो जाएगा अगर मा हुसियार ता बच्चा भी एदम फरहर एकदम परफेक्ट होगा एकदम आया डाउनलोड हुआ डिलेवरी हो गया इंटरनेट सिस्टम मत समझ लेना सारनी आये चर्चा करे सारनी दो दो समला दो को पढ़े और निमनलिखित प्रशनों के उतर दे 1951 से 2015 तक औसा दाले मतब दवा खाना के संख्या में कितनी परतिस्यत के ब्रिद्धी होई है इसका जबाब आपको मिल जाएगा है इसी वे नहीं मिलेगा नीचे साइल मिल सकता है कहीं आमें पहरा था चलो दो नमबर देखते हैं 1951 से 15 तक डाक्टरों और नर्स करम नर्सिंग करम चारियों नर्सों में कितने परतिस्यत के ब्रिद्धी हुई है यह आपको देखने को मिलेगा कम जब आप इंटरनेट को खालोगे तब मतलब इंटरनेट गूगल में ढूगोगे गूगल बाबा से पूछोगे बाबा बताओ कि 1951 से 15 में कितने दवा खाना खुले है और साधाले मतलब होता है दवा खाना और डॉक्टर और नर्सिंग करमचारी के कितनी परतिसल बिर्धी हुई है इंटरनेट बाबा सब बता देंगे चलो छोड़ो यहाँ पर दिखी रहा है यहाँ पर देख सकते हो आप यहाँ पर बताया गया है उप केंद्रियल प्रात्मिक स्वास्त केंद्र समुदाइक स्वास्त केंद्र 13, 14, 15, 16, 17 में कितना था और साधाले अस्पताल यह भी देख सकते हो बिस्तर सरकारी सरकारी अस्पताल में यह भी देख सकते हो भरतिस चिकित्सा परिशद में पंजिक्रित डॉक्टर नर्सिंग नर्स करमचारी और ANM, RNM, RM, LHV यह सब के बारे में आप यहाँ पर थोरा सा डाटा मिल जाएगा बाकी डाटा को आप निकाल सकते हो इंटरनेट से कहां मिलेगा स्वास्त एवार कल्यान मंत्राले के पोटल पर जाईओ वहाँ पर PDF को डाउनलोड कर लो क्या आपको लगता है कि डाक्टर और नर्सों के संख्या में ब्रिद्धी परियाप्त है? यदि नहीं तो क्यों? इसके बारे में किसी अस्पताल में आप और कौन सी सुविधाएं उपलब्ध करना चाहेंगे? कोई भी अस्पताल है उसमें और कौन-कौन सी सुविधाएं को उपलब्ध करना चाहेंगे? आप हाल में जिस अस्पताल में गए हैं उस पर चर्चा करें? सबसे लाश्ट है इसी सारनी का उप्योग करते हुए क्या आप एक आरेख बना सकते हैं? मतलब एक परजेंटेशन बना सकते हैं? बना सकते हैं तो बना कर आप समिट कर सकते हैं पोटल पर किरिया कलाब आप निकट के किसी सरकारी या नीजी अस्पताल में जाएं और निमनलिखित दीवरन नोट करें जिस अस्पताल में आप गएं उसमें कितने बिस्तर हैं अस्पताल में कितने डॉक्टर हैं अस्पताल में कितना नर्स करे करता है इसके अलावा निम्लिखित अतरिक्त सुचना एक अतरिक्त करने का परियास करें ऐसे अब जाओगे तो आपको डाट का भागा दिया जाएगा लेकिन अब जाओ, महाप जनकाडी को प्राप्त करो नहीं होता है, तो पुलिस एशेशन में जाओ महाप कम्प्लेन करो कि हमारे सिक्ट एश्कूल के प्रोजेक्ट के लिए जरूरी है ये नहीं दे रहे हैं, तो हम इन पेफा यार कड़ेंगे तो वो डड़े दे देगा सब चीज, सारा अस्पताल का वेरोड़ा दे देगा लो भाई तुम पर, काम करनी तो बता देगा आपके इलाके में कितने अस्पताल हैं, आपके इलाके में कितने औसा धाले हैं, कितने दवे खाने हैं तो हमारी इलाका अब तो ऐसा कोई इलाका नहीं आता है जिसमें दस से कम दवा खाना हो दस तो है ही आम दस मिल जाएगा भारत में कुल 381 मेडिकल कॉलेज है पूरे भारत में 381 मेडिकल कॉलेज है और 301 डेंटल कॉलेज है केवल 4 राज्य जैसे आंधर परदेश, करनाटक, महराष्ट, तामिल नाडू में कुल राज्यों से अधिक मेडिकल कॉलेज है अधिम मेडिकल डेंटल कॉलेज है मतब मेडिकल है अधिक मेडिकल है जब से जब अधिक मेडिकल मिलेगा आंधर परदेश, करनाटेक, महराष्टरा और तामिल नाडू बाकी जगों को क्यों नहीं देते हैं पता नहीं जिस दिन मेरा सरकार बनेगा न इंदर जेत स्टाड़ी पॉइंट का अपना गॉर्मेंट बनेगी उस दिन में बताऊंगा बेरोजगारी, बेरोजगारी किसको बोलते हैं अगर करने को कुछ काम नहीं हो, पैसा कमाने के लिए दो वक्त का रोटी खाने के लिए कुछ काम नहीं दिया जा रहा है काम मिल नहीं रहा है, नुकली नहीं मिल रही है, उसी को बेरोजगारी बोलते हैं कुई बात नहीं, थेला लगाओ, तेल डालो, उसमें मचलिया तालो, पकोरी तालो और खिलाओ अराम से सकल का मा का नाम था सीला अपने घरेलू कामकाज और बच्चों की देखबल तथद खेती के काम में अपने पती बूटा की मदद करती है किसमें करती है? बूटा की मदद करती है खेतों में सकल का भाई जीतू और बहन सीतू अपना समय खेलने और घुमने फिर्दे में गुजारते थे क्या आप सीला या जीतू या जीतू या सीतू को बेरोजगार कह सकते हैं यदि नहीं तो क्यों आप क्यों नहीं उसके बारे में नीचे देखते हैं को बेरोजगार है कि नहीं है कोई बिरोजगार नहीं है, सब रोजगार में है बिरोजगार उस समय बिद्दमान कही जाती है जब प्रचलित मजदूरी की दर पर काम करने के लिए एक छुक लोग रोजगार नहीं पा सकते हैं उसको बिरोजगारी कहते हैं ठीक है? सीला की रुची अपने घर के बाहर काम करने में नहीं है जीतू और सीतू बहुत छोटे हैं और उनकी गिनती स्रम और सक्ती की जनसंख्या में नहीं हो सकती और नहीं जीतू और सीतू और सीला को बेरोजगार कहा जा सकता यह सब लोग बेरोजगार करते अपने घर के सरम बल जनसंख्या में वे लोग सामिल किये जाते है मेहनत वाले काम जनसंख्या में वही लोग सामिल किये जाते है जिनकी उमर 15 से 99 वर्ज के बीच होती है सखल के भाई और बहन इस आईोब वर्ग में नहीं आते इसलिए वो नहीं रोजगार है नहीं बेरोजगार है इसलिए उन्हें बेरोजगार नहीं कहा जा सकता सकल की मा सीला परिवार के लिए काम करती है वो अपने घर से बाहर जाकर परिस्रमिक के लिए काम करने के एक्छुक नहीं है उसे भी बेरोजगार नहीं कहा जा सकता सकल के दादा और दादी नाना और नानी जिनका यह भबी इस कहानी में वर्नन नहीं है इस कहानी में उसके दादा दादी नाना नानी को नहीं बताया गया है उन्हें भी बेरोजगार नहीं कहा जा सकता क्योंकि उनकी उमर 69 वरस से उपर है वे लोग मरने वाले कदार में है इसलिए उनको भी बेरुजगार नहीं कहा जा सकता जपान में अब चल दियाओ जो ब्यक्ति 95, 96, 100 साल का है वह भी आपको वहाँ पर काम करते दिख जाएगा भारत के संदर्भ में गरामिन और नगरिये चेतरों में बेरुजगारी है तथा पी ग्रामिन और नगरिये छेतरों में बेरोजगारी की प्रकिरती में अंतर है अब देखो बेरोजगारी सहरों में बेरोजगारी कम है लेकिन गाओं में ज़ादा है ग्रामिन छेतरों में मौसमी और प्रचन बेरोजगारी है मौसम नहीं रहेगा तो बेरोजगार है, काम नहीं रहा तो बेरोजगार नगरिये छेतरों में अधिकांसता सिक्षित बेरोजगारी है मतब पढ़े लिखे बेरोजगार बईठे हैं जो पढ़े लिखे बईठे हैं तो बीना पढ़े लिखे बेरोजगार हैं और सहर में injected सब कम्पलेट है नोकरी के लिए फिर भी नोकरी नहीं मिल रही है तो पढ़े लिखे बेवकूफ को बोलते हैं पढ़े लिखे बेरोजगार इसे लिए आप नोकरी के पीछे मत भागो नहीं चुकडी के पीछे भागो जिन्दिगे में आप भागो अपने लिए भागो अपने नॉलेज को बिल्ड करने के लिए बराने के लिए भागो डिगरी से कुछ नहीं होता डिगरी ले लो अगर काम करने नहीं आता ना तो लात मार के भागा देंगी भागियां से आता गुता कुछ नहीं है चलाएं यहां पर डिग्री लेकर ऐसा बोलकर भागा देगा सब मौसमी बेरोजगारी तब होती है जब लोग वर्स के कुछ महीनों में रोजगार प्राप्त नहीं कर पाते हैं क्रिसी पर आस्रित लोग आम तोर पर इस तरह की समस्या से जोजते हैं जो खेतिवारी के काम करते हैं वर्स में कुल ब्यस्त मौसम होते हैं साल में कुछ ब्यस्त मौसम होते हैं जिसको बोलते हैं जुताई, कटाई, बुआई बुआई, जुताई, नई, बुआई, कटाई और निराई कटाई काट लिए निराई उसको काट कुट उसको अनाज निकाल कर और गहाई और निराई गहाई में वही आज़ता है काट कुट कर इस दम फसल को लिकाल देना हो गया फसल ते यार कुछ विशेस महीनों में खिरिसी पर आस्तरित लोगों को अधिक काम नहीं मिल पाता है मतलब मौसम हो खेती बारी लाइक तो उनको काम मिलेगा नहीं तो देदे राम दिलादे राम देने वाला दादा राम वह याले यहां से देखो प्रसन्य सब विरुजगारी के अंतरगत लोग नियोजित प्रतीत होते हैं अब देखो प्रचन विरुजगारी प्रचन विरुजगारी के अंदर में क्या आते हैं उनके पास भुखंड होता है उनके पास जमीन होता है जहां उन्हें काम मिलता है क्या मिलता है उनके पास भुखंड होता है जहां उन्हें काम मिलता है ऐसे प्राया क्रिसिगत काम में लगे परिजनों में लोग हैं ऐसे में भी लोग हैं किसी काम में पांच लोगों किया सकता होती है लेकिन उनमें आठ लोग होते हैं इनमें तीन लोग अतिरिक्त हैं, मतलब जादा हैं, ये तीन ऐसे खेत पर काम करते हैं, जिस पर पांच लोग काम करते हैं, मतलब तीन जादा काम करते हैं, इन तीनों दुवारा किया गया अंसदान, मतलब हाथ से किया गया कुछ भी कांग, अंसदान पांच लोगों दुवा तो खेत की उत्पादक्ता में कोई कमी नहीं आएगी, खेत में पांच लोगों के काम कियो सकता है और तीन अतरिक्त लोग प्रचन्य रूप से बेरुजगार होते हैं, वे उनको काम मिलते हुए भी वे बेरुजगार हैं, उनका कोई काम नहीं है, वो हटा दिये गए तो भी दिक्कत नहीं है, तो वैसे लोगों को प्रचन्य रूप से बेरुजगार बोले जाते हैं, कमपनी में भी जब काम कम हो जाता है, तो कुछ श्टाप को निकाल दिया जाता है, जाओ भी घर जाओ, ज़रूद नहीं आप रहने का, तो उन्हीं लोगों को प्रचन्य पढ़ेंगे, तो बहुत लंबा हो गया, आप बोर्ड हो जाओगे, सोने लगोगे, सोना नहीं है, पढ़ना है, दिन और रात पढ़ना है, कोई गरांटी नहीं है, कब तक पढ़ना है, लेकिन हमिशा पढ़ना है, इंद्रजीत स्टड़ी पाइंट में जुरने के लिए आ कुछ भी डाउट हो, कॉमेंट हो, कुछ भी हो, आप मैसेज कर सकते हैं, कॉमेंट कर सकते हैं,